संगर जी आईये ससंग की शरुवात करते हैं और ससंग के ले इन्वाइट करते हैं शुएता नरेश आपटी को आप प्लीज आए और गुरू जी का ससंग शेयर करें गुरु जी शुक्राना गुरु जी शुक्राना गुरु जी अपनी शरन में लेने का हम सब पर अपनी महर बनाए रखने का शुक्राना सब सेवाधारों का शुक्राना विक्रम अंकल का और सबसे बड़ा शुक्राना मेरे सब्दूरु का मेरे मालिक का संगत जी आज मैं अपनी जर्णी और अपनी मुलाकार गुरू जी के साथ कैसे हुई यह आप सबसे शेयर करूंगी मैं पहले भी एक बार शेयर कर चुकी हूँ जैसे ही आज अंकल ने बोला तो अंकल ने यही बात बोली और मुझे याद दिलाया कि गुरू जी भी यह बोलते थे कि कोई भी सत्सन कितनी भी बार शेयर किया जाए हर बार उसके लिए किसी एक नई संगत का आंसर होता है और कई बार हम यह देखते हैं कि उसी सत्सन से हमें भी कुछ नई आंसर नेते हैं तो उसी विश्वास के साथ कि आज भी जब हम यह सत्सन कर रहे हैं हमारे गुरू जी के दरबार में हम सबके घर बे हम सबके मन में हम सबकी आत्मा में गुरू जी विराजमान है और हमारे आसपास वो बैठे हुए हैं और हमारे को सुन रहे हैं और हमें ब्लेस कर रहे हैं संगत जी यह बात है 2000 की उस समय मुझे कुछ प्रॉब्लम चल रही थी जो के अट लीस्ट उस टाइम इंडिया में इतनी ज्यादा नहीं चलती थी फिजिकल प्रॉब्लम और उसको बोलते थे अलस्रेटिक पॉलाइटस जनरली जिस डॉक्टर के पास गेस्ट्रेंट्रोजिस्ट के पास जाते थे वो यही बोलता था यह तो अमेरिकन बिमारी है कहां अपने पाली है बट जो कि हमारा डाइट, फूट और में था टेंशन जो हमें सोचने की आर्दत होती है वो चीजें हमने पाली होती है तो यह चीज हमारी बोडी को एफेक परती है शंग जी ऐस टाइब इस बीमारी की एक ही दवाई थी इंडिया में अपने इंडिया में का शली जो पाइरट और शल्पर होता था और मैं सलफर से एलर्जी तो एक तरह से मैडिसिन मुझे शूट नहीं कर रही थी जोकि उसको लेती मुझे एलर्जी होने के चांसे ज़्र जाती थी तो उस टाइम तिर मुझे स्टीरोइट्स पर लखा जाता है लेकिन करोना के बार हम सब की एक कॉमन में को भी यह पता चलिया है कि स्टीरोइट्स लाइफ सेविंग ड्रग है बट लॉंग टरम की जन्मी में ये काम नहीं आती ये बोड़ी को बहुत अपेक्ट करत तो संगजी एक तरह से ये था कि कोई आसरा नहीं था कोई उम्मीद नहीं थी एक तरह से ड्रग्स पे ही मैं चल रही थी और जैसा कि हम में से बहुत से लोग हैं उनके दर पे उस दरबार भी उसी वक्त पहुंचते हैं जब सब तरफ से हार गए होते हैं मेरे साथ भी एक common man, middle class, self-made मेरे parents, self-made man, हम लोग को अपने पे confidence होता है, उसको मैं अभिमान नहीं कह सकती, एक common man का मान कह सकती ही, और जब गुरुजी के दर पे आये, और अब समझ आया, वो मान भी उनके चरों में छोड़ दो, और सिरफ उस मैं और मान को छोड़ के उनके साथ चले, एक common man हूँ, normal human being हूँ, किसी का बुरा नहीं करती, जितनी मेरी आपात है, मैं लोगों के help करती हूँ, तो मैं किसी गुरु के पास क्यों जाओ, वो भी physical form है, तो एक तरह की ये thinking थी मेरे माइन में, और मैं नहीं believe करती थी, कि किसी गुरु पर, या किसी human body को मैं पेर टच क करके अपने भगवान के बराबर बिटा, हाँ, भगवान में God believer थी, God fearing नहीं थी, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत होता था, जैसे बड़े बोलते थे गलत काम करोगे, तो भगवान तुम्हीं देखेंगे, या मैनेज करेंगे, तो वो चीज थी कि गलत काम इसलिए नहीं करना है, क्योंकि भगवान उसको देखता है, और जिस भगवान को मैं बिली करती थी, बचपन से, वो मेरे भोले नाथ थे, शीप शंबू थे, तो एक ये भी पॉइंट था शाय, कि मैं गुरुजी के पास थोड़ी देर के लिए शुरू में रुख पाई, मेरी ये जर्नी शुरू होती है, basically, invitation की 2000, you can say 1999 से, क्योंकि मैं गई गुरुजी के पास 2000 में थी, बट उससे एक साल पहले, मेरी हालत को देख करके, मेरी छोटी सिस्टर, उसके जो senior boss है, उन्होंने उसको बोला था, कि आपके घर में किसी को कुछ प्रॉब्लम है, तो गुरुजी के आगया है, आप आईए, और उनको ले के आईए, संगत जी, उस टाइम गुरुजी, एंपायर एस्टेट में बैठते थे, और हम सब जानते हैं, कि वहाँ पे उतनी संगत नहीं होती थी, 100, 500, 200, और फिर भी, जो मेरे मालिक का ओरा था, और जो वहाँ का समाबंधा होता था, हम में से किसी को ये आग्या अंदर से ही नहीं की, वर्बली किसी ने भी मना किया था, कि हम अपनी मर्जी से किसी संगत को ले के आजाए, आज तो गुरुजी ने हमें इतनी खुली छूटी है, कि हम किसी को भी बड़े मंदिर ले जाते हैं, दर्शन करवाते हैं, और ले आते हैं और उसकी सब पनोरत पूरे हो जाते हैं, गुरु जी उसकी छोलियां भर दूते हैं, पर उस समय जब तक गुरु जी खुद नहीं बोलते थे, आप किसी को भी नहीं ला सकते थे, तो एक तरह से एक आगया थी, एक साल तक, संगत जी एक साल तक, मेरा गुरु मुझे मेसेज पेजता रहा, आज मैं ये समझ सकती हूँ, लेकिन उस पर मैं नादान थी, अंजान थी, शायद मैं ये कहूंगे कि गुरु जी की जो वानी है और जो भाशा है, जिसमें उन्होंने पहला वर्ड ये बोला था, अपनी अगल को अपने जूतों के साथ छोड़के आओ, शाय संगत जी, अल्टीमेटली जून 2000 में, मेरी हालत बहुत खाराब थी, गर्मियों के दिन के, मैं ममी के घर आयी थी, मेरी सिस्टर रात को साड़े साथ पॉन्याट बजे आई, और बोली दीरी, उठ और चाय, संगत जी उस टाइम मेरा ये हाल था, कि हर एक दो घंटे में मैं वाश्रूम जाती थी, मेरे को मितलब प्राब्लम हो जाती थी, मैं कुछ भी खाती थी, मैं वाश्रूम के तरफ खाती थी, मेरा एक ही वीक पॉइंट था कि कहीं भी जाना है, अबल तो जाना ही नहीं है, क्योंकि जर्नी में मुझे प्राब्लम हो सकती है, जाना है तो जहा परदस्ती बाड़ी में बिठा के ले गए। मैंने उससे पहला गोश्चन यही कुछा था कि मैं वहाँ वाश्रूम तो होगा ना। उसने बोला तू यहां से चल जो होगा देखा जै। वो मेरे से बहुत छोटी है लेकिन जब वो डांटी है तो ऐसे ही डांटी है। और या तो उसकी डांट में गुरू जी की डांटी क्या था। संगत जी मैं उसके साथ बैठके गए। मैं उसको बहुत लुच कर चुक थी। हीमोगलोबिन मेरा साड़े छे और साथ होता था। और मतलब बीपी मेरा कापी लो रहता था बट वो जित में मुझे ले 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 इतनी दूर जाने के नाम से मुझे वैसे ही घवराश हो रही थी संद्ध जी हम गाड़ी में बैठे और वहां में वहां जाते ही आपने रेखा होगा पहले हम बाहर से गाड़ी बाहर रुकती थी अंदर आये हैंड वाश करके हम अंदर मंदिर के दरवाजे पे आये दरवाजे पे आते ही जब अंदर जाने लगे मेरी सिस्टर को बस एक ये था कि अब भी मैं आपको यही बताऊंगी वह मुझे ऐसे क्यों बोल रही थी कि मैं हर बाते युआ एंड हाओ बिना रीजन बिना लॉजिक के मैं कोई चीज़ एक्सप्ट ही नहीं करती थी अब मेरी सिस्टर ने सिरफ ये बोला पीछे-पीछे मेरे एक तरह से जैसे हाथी पे अंकुष लगाते हैं हलके से पिंच करते हुए दिरी कुछ नहीं बोलना सिरफ मेरे को फॉलो करना और बाकी लोगों को फॉलो करना आवाज मत निकालना जो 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 कहा जाए करते जाए चलने के लगे अंदर आये सीडियों पे चड़े दरवाजे से अंदर आये अब मुझे लगा कोई बाबाजी होंगे डाडी होगी भगवे कपड़े होंगे एक तो पहले ही ये समझ से बाहर फा जो समझ थी जो अकल थी ज्यादा थी कि ऐसा कुण सा गुरू है रात को मिलता है या चन्नली गुरू तो सुबह मिलते हैं आठ बजे, नौ बजे, चार बजे, सत्संग होता है, ग्यारा बजे, बारा बजे, चलो ठेर सारे कोश्चन्स, ठेर सारे वाई, ठेर सारे हाओ, और एक ही उमीद कि चलो, कोई डॉक्टर, कोई फकीर कुछ नहीं कर पाया, सामने सीडी से उतरते ही, राइट में जब टर्न किया, अब ही स्क्रीन पे भी हम देख रहे हैं, इतना ब्यूटिफुल, इतना प्यूट, इतना पावर, इतनी वाईडेशन, ही कैसा गुरू है यार, इतना ड्रेस से, ड्रेस अप किया हुआ, इतनी ब्यूटिफुल तरीके से, तब तब यही था, कि गुरू का मतलब होता है, सिंपल कपड़े, वाइट या भगवे, और डाड़ी और मूच, यहां तो कुछ भी नहीं था, सब को चलग, जो इतने सालों के संसकार, यहां, खिंकिंग थिये, या माइड में एक सेटप था, सब चेंज हो गया, चलो, चलते गया आगे, पीछे पीछे मेरा कमांडर मुझे गाइड कर बोले जा रहा है, चुप रहना, चुप रहना, सब ने मतलब होता है, मैंने भी सर जुकाया, मतलब होता है, और वापसार, संगत जी वो यह टाइम था, जब मैं एक चपाती पूरे दिन में नहीं खा पाती हम थोड़ी देर बैठे, पहले दिन हमें उपर ले जाए, बेजा गया मुझे, हम लोग उपर जाके बैठ कर और बानी चल रही थी, तो मुझे लगा, मेडिटेशन कर लेते हैं, मेडिटेशन करने लग गए, मैं यही सोचे जारी थी, कैसे गुरू है, कैसा इनका अटायर ह और मुझे लगा, अगर अच्छे गुरू है तो उन्हें भी पता होगा, कि मैं भी पेर हुमन भी हूँ, वो मुझे पहचान जाए, मैं कोई चीटिंग नहीं करते, कोई भाइमानी नहीं करते, और मैं अच्छा इंसान ही, बस यह मैं और वो, मैं और वो, सोचते-सोचते हम मैं नीचे बुलाया गया, संगत जी, उन दिनों में गुरू जी अपने हाथ से हमें प्रशाद बैते, अपने छोटे-छोटे हाथों से ठे सारा प्रशाद, अपने बहुत से गुरू भायों से, सेवाधारों से, सत्संगियों से सुना है, कि छोटे से हाथ से, एक हाथ से ग तो उन्होंने फैला वह प्रशाद नहीं दिया, उस दिन उन्होंने दिया लड़ु प्रशाद, संगत जी, धाई सव ग्राम वाला इतना मोटा लड़ु, सीरा हाथ, दोनों हाथ में भरके, मैं मुर के रेखूं, और मेरी सिस्टर गोले, टर्न कर, चुप चाप से लेके बाहर जाते थे, बाहर जल प्रशाद भी मिलता था, भी सड़कते, वहाँ पे खड़ेों के हम वो प्रशाद फिनिश करते थे, हैंड वाश करते थे, फिर वापस अंदर आते, अब आप ये सोचिए, जो पिछले 3-4 महीने से एक चपाती खा रहा है, उस इंसान को आपने इ यही खाना है, फूरा खाना है, मैंने उसको यह गोले, बेवकुफ है, इतना बड़ा लड़ू, मिरको अभी वामिटिंग आ जाई है, कितने दिन हो गए, मुझे कुछ डाइजस्ट नी हो रहा, शी सेट तू यही खाले, तब पहली बार नहीं समझ आ रहा था, जो यहां ख मैंने वो पूरा लड़ू परशाद संगल जी खा ली, और वो खड़ी थी मेरे उपर, इंक्वायर कर रही थी, उसको शायद पूरा उसको शायद नहीं, उसे पूरा विश्वासा गुरू जी मुझी ठीक करें लिए, वो लड़ू परशाद खाके, अब मुझी लगे, अब थोड़ा आगे जाके, सारी संगत्मी धरवाजे के बाहर हम लोग बैठते थे वहाँ पर, हम सब वहीं बैठते थे, और वींग फीमेल ऐसे लगता था कि अंदर जा रहे हैं, इतने लोग आपको देख रहे हैं, जाते हुए वाश्रूम में आ रहे हैं, तो यही लगा मेरा स सिस्टर ने फिर मुझे पंच किया, कि थोड़ी सी कोने मारे, कि अब सीरे बैठना नीचे चले, मैट्स विछनी शुरू हो गई, हम लोग बैठ गए आमने सामने, और मैट्स ने पहली बार देखा गया, किसी लंगर में चार जनों के लिए एक ही जगर पर लंगर प्रिश् हो, मैं उपर हूँ, मैं किसी का छुआ हुआ नहीं खाऊँगा, मैं किसी का जूटा नहीं खाऊँगा, ये वाली भावनाओं को खतम किया, बिजॉल किया, और इस मैं को खतम कराया, सिमिलरली, मैं भी वहां बैठी, लंगर प्रशाद में मुझे सबजी और दाल का धियान नहीं है, बट ये याद है, कि चपाती थी, और तब लंगर प्रशाद में भी हलवा प्रशाद ही नहीं होता था, कई बार बर्शी प्रशाद होता था, जिले भी प्रशाद होता था, और मिठे में मिठाई होती थी, पहले गुरु जी बांच चुके होते, लंगर परिशाद आया, मेरी नजर सिरफ मिर्खी वाली चट्नी बढ़ी, संगत जी ये तो अब समझ आया है, कि जब जितना तीखा, जितना तीखा गुरु जी आपको देते हैं, उतने ही काले करम हमारे कटवा रहे होते हैं, ये उस वक नहीं थी समझ, और मैंने अपनी सिस्टर को ये बोला, उसने बोला अपने हिस्से की चट्नी तुम खाओगे, ये दो चपाती तुम खाओगे, और तब सुधा आंटी अपने हाथ से खाना बनाती थी वहाँ पर, चपाती अच्छी होती थी बहुत बड़ी भी नहीं होते थी, लेकिन बड़ी होती थी, और मैं ये सोचू, मैं दो चपाती, इतना बड़ा लड़ू, सब मैं खा चुके भी, ये होगा कैसे, how is it possible, मुझे वोमिट आपे रहे हैं, बट क्योंकि मैडम जी साथ बैठी थी, दांट रही थी, मैंने वो फ बहुत जाया करती थी, दिली में भी, और मम्मी का घर, दिली में विवेग्यार से आगे, सुर्यनगर में है, वो बडर के इस पार पढ़ जाता है, वहाँ पर लाइट पैसी ही बहुत जाती थी, इंवर्टर्स काम करना कम कर देते थे, दो रही गंटे के बाद, तीन गंटे से लाइट नहीं, में सिस्टर ने ममी के घर छोड़ा और फुट्व चले गई अपने घर, और मुझे ये लगे, कि बेटा, अब तो तुम गए, श्वेता, अब तुम्हें वामिटिंग भी आएंगी, क्योंकि गर्मी मुझसे टॉल्डेट नहीं होती, और तुमारी हालत फ परसन ठीक होगे, लेकिन काफी रिकवरी और वो जो डर और एक होरर था, कि मुझे कुछ टाइजस नहीं होगा, वो एक शुरू में तो हम यही कहेंगे, अब हमें समझाता है कि गुरू जी मिरेकल्स के लिए नहीं होए थे, गुरू जी है हमारे महर के लिए, वो हम पर महर करते हैं, वो मिरेकल्स नहीं करते हैं, बट हम नादान हैं, यह हम नादान लोगों को समझाने के लिए, कि मैं तुमारा शिव नहीं, मैं तुमारा महाशिव हूँ, वो कई बार, यह छोटे-छोटे मिरेकल्स, छोटे-छोटे जो स्पाक्स हैं हमारी लाइफ को, जो पूरी तरह से discharge है, spirituality की तरफ नहीं है, belief की तरफ नहीं है, उसमें ये light देते हैं, तो थोड़ा सा मुझे लगा कि यार कुछ तो अलग हुआ है, कि इतना खाना काके मुझे कुछ भी नहीं हुआ, then again, mind, brain, degree holder है हम लोग, intelligent है, अच्छे से पड़े लिखे हैं, एक ही जवाब आ रहा है steroids दियोंगे, क्योंकि तब नहीं नहीं मैं भी steroids ले रही थी साल भर से, मुझे ये पता था, कि body weight, फिर मुझे निमार्ग में आया, कि श्वेता वो खाना तो, छोटा बच्चा भी दो चपाती खा रहा था, बुड़ा अंगल भी दो चपाती खा रहा था, मोटी आंटी भी जबकि steroids का rule ये होता है, जितना आपका body weight है, उससे ज़्यादा grams नहीं दे सकते आप, फिर माइन में बोला कि वो 60 gram, अगर मेरा weight 50 gram है, फिलो है, तो मुझे उतनी देंगे, दूसरे को 20 kg की देंगे, कैसे possible है, तो वो देर नहीं हो सकती, इसी if and buts में चलते गए, चलते गए जर्नी चलते गई, second visit मेरी थोड़े दिनों बात हुई, मेरे husband के साथ हुई, और मेरे husband तो बहुत जल्दी, जितना मैं with logic and reasons किसी चीज़ को believe करना शुरू करते हूं, वो तो बहुत strong believer है, जहां भी तुम्हें बोलोगे, वहां वो उस पे सर जुका देते हैं, हाथ चोड़ एक जेड़ महीने बाद मुछे लगा, थोड़ा under control हो गई थी problem भी, कि नरिश हम चलें, गुरू जी के पास, मन किया, तो अब मैं पश्चिम भ्या रहती थी, वहां से गुरू जी के पास चले गई हम लोग, संगत जी पहली बार मैं अपने brother-in-law और sister के साथ आई थी, मेरे पिछली बार भी repeat कर चुकी हूं, तो इसलिए मैं आज नहीं कर रहे हैं, बड़ी stupid सी wish भी नहीं थी, एक भाव जागा था और गुरू जी ने वो भाव भी पूरा किया था, शुरू शुरू में तो हम बालब होते हैं, पिल्कुल नादान, अंजान और शेतान बालबती मैं हाते रहे कि कितमे नादान हैं, लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं, हम अपने पिपता को भूल जाएं, हम अपने पिता को एक बार को एग्नोर कर दें that I'm busy now, आज टाइम नहीं है गुरू जी, पिटा की नजर हमेशा हम पर रहती है, उनकी महर, उनका करम हमेशा रहता हैं, इ जब उन्होंने मुझे select कर लिया था, वहाँ उला लिया था, तो मुझे थी, और है, और हम सब पर है, और रहेगी, तो संगत जी, मैं सचसम ये शेयर कर वी थी, कि मैं और मेरे हजबन वहाँ गए, और हम वहाँ बैठें, बाहर आए, इंग किसी का नाम नहीं पता होता था हमें आगया नहीं होती थी किसी से बात करने की बर जैगुरु जी तो नहीं नमस्ते ही होती थी, तब जैगुरु जी हम नहीं बोलते थे, या यू सर जुका देते थे, हाँ जोडते थे, किसी को देखके, किसी के फेस को देखके, अगर आपको लगता था, ये जान पैचानता है, नाम नहीं पता होते थे, ना हम में से किसी को हागय थी ना हिनमत थी कि हम किसी से नाम पूछें. तो संगत जी मेरे हजबन ने बोला कि ये अंकल है पाद में पता चला वो सिंगला आंकल इंहोंने मुझे बुला कि अलग से बोला है कि गुरु जी कहने पहिने कि आपगो तीचरे दे दिमाग कुना लोजिक देनाल बहुत लोजिक होना है एना नू बहुत देर तक समवालना पहनना है एना नू को कि जुतियां देनाल अपनी अकल बाहर रख के आँ कुछ-कुछ पंजाबी थी मैं टूटी-उटी ही पोल पाई हूँ थंगजी मैं हैरान कि मैं और मेरे हस्बंड अलग ही खड़े थे उस वर जभी सिंगला अंकल ने नरिश को मैसेज दिया और मैंने आज तक दो बार आई थी किसी से कोई बाती के थी तो गुरुजी ने सिंग अंकल ने मेरे हस्बंड को कैसे बोला कि टीचर्स का दिमाग बहुत लॉजिक लगाता है क्योंकि बाई प्रोफेशन मैं टीचर हूँ और मैट्स और अकाउंट्स की टीचर थी इसलिए लॉजिक्स और कैल्कॉलेशन सबसे ज़्यादा करती थी हर चीज में इफ और होता थ प्लस और माइनस होता था फेर होता था ठीक है लेकिन होता था ये दो चीजे थी जो गुरुजी हमेशा मना करते आयते और मेरे लिए वो सबसे पहला रूल होता था लाइफ का कि लॉजिक्स लगाओ और प्लस माइनस करके डिसीजन दो चलो गुरुजी ने अपनी शरण मे लिया था संगत जी बहुत सारी नाधनिया की बहुत चोटी चोटी गलतियां की चोटी जोटी बेवकुफियां की और धीरे धीरे मेरा मालिक अपना हाथ पकड़के मुझे उपर की तरफ लेता जा रहा है जरनी है संगत जी चलती रहेगी इसी से रिलेटेट मैं से एक और चोटा सा ससंग जो अभी अचानक याद आ रहा है मैं बता रहे हूं आपको पहले दिन तो मुझे उपर उठाया गया था उसके बाद संगत जी जहां गुरुजी का आसन है स्यासन है गुरुजी के राइट साइड में में जब ऐसा संगत हम जाते हमारे लेफ साइड में आगे-ागे मैं ही बढ़ती थी मेरे हजबंड और बेटा पीछे होते थे मत्था टेकती थी हर्जी जगह पे यह लगता था मैं फर्स्ट आओंगी मैं मैं और मैं आगे मत्था टेक के मैं मुर्ती थी वो सीट में शाखाली मिलती थी मैं पहां बैठ जाती थी और सिंगला अ तो शायद ना भगवान मुझे अपने पास ज़्यादा बिठा रहे हैं इसलिए वो मुझे पास बिठाते हैं और मेरे हजबंड और बेटे को उपर पहुँचाते हैं बच्चों वाली बात है मैं वाली बात है हसी वाली बात है सालों बात जाके समझ आया ये बात गुरु जिने सत्संग में ही कहलवा के समझाया कि नादा, मूरत, देवकु जिनके ज़्यादा करम बुरे होते हैं जिनके करम ज्यादा काले होते हैं उमी को तो मैं अपने ज्यादा पास बिठाता हूं ताके करम काटूं तो ये सब है नादानिया अब हमें हसी आती है क्योंकि अब पर बैमच आ रही है बहुत से है जो अभी भी नहीं आयी है बहुत से है जो अभी बहुत सीकनी है लेकिन यही छोटी छोटी हम सब संसुना की il區 मगतीं हैं और गुरु जी के साथ की जर्मी है वो हमें अपने साथ हर येगवा पर ले जाते है और हमें एक्सपीरियंसिस देते हैं, संगत जी अभी थोड़े दिन पहले में आंटी का सच्छन सुन रही थी, उस सच्छन में आंटी ने जब बोला था मंत्र जाब, अब इतने सालों में संगत जी 22 सन हो वे, ये शक्ती पहले भी संगत आई थी, लेकिन अब यही लगता है, जब संगत जी कोई और आसरा है ही ह Corinth, क्यों नहीं है? क्योंकि अब हमें पता है, हम उस नाओ पे सवार हैं, उस शित में हैं, उस टाईजनिक पे हैं, जिसको गुरु जी ने समाला है, उसकी आर भी वो ही है, उसकी पार भी वही है, और वो ही हमारी जिदगी है, वो ही हमारा ये में वो ही हमारा अगला जन्म है तो संगत जी ये समझ आ गया है जब भी थोड़ी सी भी बेचैनी हो जब भी थोड़ा सा भी मन में परिशानी आए या ना समझ आए कुछ लगे कि कमपडेबल नहीं है एक ही इलाज है इसका कोई एक ही स्टीरोड से एक ही मंत्र है एक ही जल प जिवाए ये सबसे वड़ा मंत्र है संगत जी इसको जब करके आपके अंदर आपकी आत्मा में जो खालीपन है वो इस तरह से दूर होता है ये मेरे मालिक ने इतने साल में मुझे समझाया है 90% जैसा कि हर संगत में माना है और गुरू जी ने खुद कहा है कि तुम मेरी शरन में जब आते हो तुमारा 90% तो मैं अपने पे ले लेता हूं लेकिन 10% तो मुझे भोगना है, हमें भोगना है संगत जी और हमें भोगना है, उस भोगना में जब हम भी चैन होते हैं, फरिशान होते हैं, मालिक को कभी-कभी शिकायद भी करने लगते हैं, जानते हुए भी कि उसने हमारे मैक्सिमम दर्दों को खुद अपने पे ले लिया है, लेकिन इंसान है और वो हमारे पिता है, उसके सामने नहीं कहेंगे तो किसको कहेंगे, तो उसका एक ही जवाब मालिक ने लिया है, मुझे याद करो, जाप करो, पाठ करो, अनसंगत जी यह सच है, कितनी भी बिचैनी में आपको, कितनी भी प्रॉब्लम में आप हो, ना हलका फीटरोगी, जो इतनी बड़ी सिल जैसी problem लग रही थी, आपको वो problem नहीं लगे। मैं यह नहीं कह सकते हैं कि life है, तो problems नहीं आई हैं, बड़ धीरे-धीरे समझाया है, वो problems नहीं है, वो challenges हैं, वो एक तरह से ऐसा challenge है, जो गुरू हमारे सामने रखता है, और सामने खड़ा मुस्करा रहा है, जैसे एक छोटे सी, आप ये कहिए, अर्चन के सामने, हम छोटे बच्चे को चलाते हैं, और उसके रास्ते में कुछ रख देते हैं, या हमारा पिता जब हमें गाड़ी सिखाता है, और वो बोलता है, ये रास्ते में दो पत्थर पड़े हैं, इनके बीच से तू गाड़ी निकाल, और वो हमारे साथ बैठके देख रहा होता है, similarly, और हमे दस परसंट है, हमें पेख करना है, लेकिन जब हम उसको मंत्र जाप के साथ, पूरे विश्वास के साथ चलेंगे, तो वो प्रॉब्लम हमें प्रॉब्लम नहीं लगेगी, चैलेंज लगेगा, और जब उस चैलेंज को क्रॉस कर लेंगे, तो हमारा पिता मुस्कराता हुआ हमें फिर से अपनी शरण मिलेगा, फिर एक नई जर्णी की तरफ ले जाएगा, फिर एक नया चैलेंज देगा, और हमारे सोल को, हमारी आत्मा को, हमारी स्प्रिश्वल जर्णी को और आगे लेजाएगा, तो ये जर्णी कहां है? हमें नहीं पता हम अभी बहुत नीचे है गुरू जी जैसे आप हमेशा कहते हो मनु तुम सब कीड़े मकोडों की तरह लगते हो सही में हम बहुत नादान हैं हम बहुत गंदे जीव हैं गुरू जी हमें बहुत गंदी है बड़ हमें सबसे बड़ी अच्छाई ये है कि हम आपकी च्वाइस हैं मुझे इस चीज पर हमेशा मान रहा है बुरू जी आपने हमें च्वाइस किया है हम आपकी च्वाइस हैं तो अब आपने जब हमें च्वाइस किया है तो ये मेरे मालिक, मेरे पिता आपकी जिम्मेवारी बनती है कि हमें अपने लाइक बनाओ हमें इस लाइक बनाओ कि हम अपने आपको आपकी संगत कहते हुए सर छुकाएं नहीं, मान से, अभिमान से नहीं, मान से हम कहें हम इस गुरू की संगत हैं, हम संगत वाले हैं और हमारे गुरू ने हमें अपनी शरण में दिया हैं, हमारी गंधी को काटा हैं, हमें धोया हैं, हमें पोचा है, हमें कोशिश करके थोड़ा सा ब्राइट किया है और पुरुजी, आफ हम सब को, पूरी संगत को ऐसे ही ब्लेस करिए कि हम अपनी आत्मा की जर्मी में आपके साथ और आगे जाएं और मंत्र जाप लगातार करते रहें संगत जी, अभी एक रिसेंट आपको सत्संग सुना रही हूँ हलाकि जहां पे ये सत्संग हुआ था, वो सत्संग अभी शेयर होना है वो अंकल ने बोला था, हम अगले महीने वो करेंगे, हर महीने कर रहे है कि आउंटी आप जरूर ये शेयर करिएगा छोटी छोटी बाते हैं, जो हमें बताती है कि गुरुजी हर पल, हर सेकेंड, हर मिनट, हर सांस में हर मुमेंट पे हमारे आसपास हैं, हमें देख रहे हैं हमें समझा रहे हैं, हमें समझ रहे हैं और हमें उपर उठा रहे हैं संगत जी अभी इसी 2nd Saturday की बात है एक सत्संग में गए और मैं बड़ी मांदारी से बता रही हूं ये करोना के बात का मींस 2020 से कि मेरा पहला संगत है जो मैंने किसी के घर में जोईनी किया इससे पहले मैं नहीं गई हूं किसी भी जगा पर सिर्फ बड़े मंदिर गई हूं और कहीं नहीं गई थी कि ऐसे open सत्संग में नहीं जा पाँँ अभी तब और because of precautions तो मैं वहाँ उस दिन गई जैसे ही इनोंने फोग प्रशाद के लिए लंगर प्रशाद लगाया मेरी आखे बनती और मुझे ये दिखा कि गुरुजी वो खाते लंगर प्रशाद में गुरुजी का पेस देख रहा है, खाते हुए वो देख रहा है, गुरुजी का चोला नहीं दिख रहा, सिरफ हात और पेस देख रहा है, आसन नहीं दिख रहा, कहां बैठे हैं, और मुझे एक चीज कि अंकल जैसे ही गुरु जी ने लंगर प्रशाथ फ़तम किया उन्होंने हाथ बढ़ा के मुझे बोला टावल कान। संगा जी मैं घबरा गई, मैं घबरा गई, मेडिटेशन पे यूँ मैं घबरा गई, और मेरे को कुछ समझ नहीं आया, मेरी चुन्नी मेरे हाथों में थी, जो फैली हुई थी, आखे बंद में मैंने घुर जी को अपनी चुन्नी बख्रा दे, जैसे कि हमारे इंडिया में कल् से हमारा पसीना, प्यार से अपना मू, नानी, दादी पुँच देते थे, मैंने वो चुन्नी गुरुजी की तरफ बढ़ा थी, संगल जी, और गुरुजी ने हाथ पोँचे, उसके बद मेरी आखे खुल गे, तो मैंने देखा, अंकल आंटी अपना प्रशाद जो है वाप हाल कि सत्मुझ गुरुजी ने मुझसे चुन्डी से हाथ पुचवाया है, आपकों से अपने आपी आँसों निकलने शुरू हो गए, सत्संग के बीच में मेरे को चैदी नी पड़े और मुझे लगे, कि श्वेता, क्योंकि एक सत्संग और मैं आपको बताऊंगी, जिसमे से उनको बाहर ले गए, मैंने बोला अंकल एक बार बताएए, आज आपने क्या टावल नहीं रखा था, अंकल बोलते हैं आँटी, मैं भूल गए थे हम लोग टावल, तब मैंने उनको वो सत्संग मह स्टेर केस में शेयर किया, और मैंने बोला अंकल, प्लीज गुरुजी म कि आज से, तीन-चार सार पहले, हम नरिंदर अंकल के हैं सत्संग पे गए तो, नरिंदर अंकल के भी आपने वो भी गुरुजी के सेवा ढारा है, सत्संग सुने होंगे, वहां भी हम लोग बैडिटेशन पे बैठे थे, गर्मियों के दिन पे, मैक्सिमम एक्सपिरेंसेज गर्मी में दिलाते हैं, कारण धीरे-धीरे समझ आता है, मुझे सबसे ज़्यादा मेरा वीक पॉइंट गर्मी है, जो मुझसे टॉलेट नहीं होती, तो उसी गर्मी में, गुरुजी मेरी पेशिंस की टेस्ट लेते हैं, ये भी एक तरह से चैलेंज होता है, तो वहां भी स गर्मी में अवाज आती है, तो फ्लैट्स में सफोगिशन तो एसी भी चला लो, हो ही जाएगा, ओबियस ही बात है, तो हम मेडिटेशन में बैठे होए थे, गुरुजी के सामने ही बैठे हुई थी, एक में में आवाज आई, शेता, उठ, आलू प्याज ते मिर्ची दे प हो रहा है, मुझे लगा, नहीं, मुझे ना डाउट हुआ है, फिर मेडिटेशन ने लगगी, और जो सेवा दार है, जो घर के लोग है, वो पतीलों में खाना बना रहे हैं, साड़े आट पॉनिनों होने वाले हैं, पसीने से लगपत हैं, दुवारा आवाज आई, आलू प करने लगी कि अगली सेवा मेरी किसकी है, शायद गुरू जी मुझे ये चाहते हैं, कि अगली सेवा में तुम चाय प्रशाद के साथ ये सेवा लेके जाना, दिमाग है ना, लग जाता है, कितने भी साल साथ रहें, बट गुरू जी भी इसलिए हसते हैं, मैं शान्त हो गई मैं चलो अगली बार जिन्वी आंटी की भी सेव होगी, मैं बोल दूँगी ये प्रशाद हम गुरुजी को खेलाएंगे, समझ नहीं थी मुझे तब तक, तो संगत जी, फिर मुझे लगा नहीं, जो होस्त है, नरिंदर अंकल से मैं जरूर शेयर करूंगे ये बार, अब ये जादा है, थोड़ा लंगर प्रशाद हो जाए, फिर कम हो जाए, मैं अंकल को बताऊंगे, संगत जी साड़े दस बच गए, जनली हम लोग साड़े दस ग्यारावे तक, संगत काफी कम हो जाती है, 30-40 लोग बचे होंगे, थोड़ा हवा भी ठीक हो गई, इसी भी ठीक हो ग काना की मेरे साथ ही एपिसोड हुआ था, फिर बूल गई, रात को दो बजे हम घर वापस आए, सो गए, सुबा संड़े था, दस बजे उठके, अंकल को जै गुरू जी बोला, फोन पर, और मैंने बोला, अंकल उठ गयो, तो मुझे एकदम याद आता, साड़े दस, ग्यार के गुरू जी को अपने हाथ से बना के खिला, संगजी इतनी बड़ी अपरचुनिटी, गुरू मेरा मांग रहा है, और मैं बेवकु बैठी हूँ, बट फिर अब ये भी समझ आ गई है, जो गुरू जी ने दिया है, गुरू कहता भी है, करवाता भी गुरू है, शायद उ चार वजे चाहि प्रशाद के साथ ये भोग लगा देना हो नुछी को, क्योंकि अब लंच टांग भी निकल गया, तब तो ये दो बनी, तो इसी सत्संग को याद करके, जो इस सेकिंड सैटरडे को जब गुरू जी ने टावल मांगा था, मुझे ये सत्संग याद आया, और मैंने अंकल को बीच सत्संग में बोला था, बाहर जाकर के, कि अंकल टावल जुरू दुखेगा, क्योंकि कई बार हमें लगता है कि जो होस्त है, उसको हम टोकेन है, बट कई बार ये भी आगया आती है, कि अगर कहीं पे भी कोई सेवाधार, कुछ जाने अंजाने, अल इसमें गुरू जी की आगया नहीं है, उस चीज को हम ना करें, अगर गुरू जी उसको आखर के हमें बता लेते हैं, तो हम शेयर शरूर तरें संगत जी, संगत जी अब मैं आपको एक चीज और बताऊंगी, कि सत्संग में जैसा कि हम जानते हैं, कि गुरू जी आते हैं, ह गुरुजी आसपास ही है और ये सच है वो ज़रूर आते हैं हम मन से बुलाते हैं लेकिन हमारा मन को से छूनी पाता क्योंकि अपनों में अपनों के वैलकम में डेकोरेशन में इन चीजों में हम बिजी हो जाते हैं तो संगत जी आपको एक छोटा सा और सचंग मैं बता रही हूं जो थोड़ा सा मुझे लगा मैंने शेयर नहीं किया है और आज जब विक्रम अंकल गुरुजी की आगया मुझे दे रहे थे तब ही मैं उनसे शेयर कर पाई वो कुछ शेयर कर रहे थे तो मुझे याद आया संगत जी ये 2000 के एक-दो साल आगे बीचे की बात होगी उसवत ये जो रोड थी ये काफी खाली हुआ करती थी नहीं 2000 से आगे होगया चार या पांच के बात के बात होगी बड़े मंदिर से आ रहे थे हम तो जब हम बड़े मंदिर से आ रहे थे हमारे पास उसवत मारूती संगाची तिवोली के पास आप देखेंगे जब हम जाते हैं हमारे राइट साइट पे दोनों रोड के बीच में साड़े चार पाच फीट के ग्रिल है डिवाइडर की तरह है थोड़ा उससे आगे हम वापस आ रहे थे रात को फ्यारा बजी का करीब टाइम होगा मारूती संगजी पीछे से बड़ी स्पीड से कोलेस आ रही है और हमें पता नहीं चल रहा हूं होन उसका बचता जा रहा है संगजी आप बिलिग नहीं करेंगे आप आ रहे हैं राइट साइट पे ग्रिल है साड़े चार पाच फीट की तिवोली से थोड़ा पहले का टाइब जगा संगजी वो गाड़ी हमारे लेफ से एकदम से उसने लेफ टरन लिया सामना दी बाट से टकरा गई इतनी स्पीड से टकराई संगजी और वो गाड़ी उचली है और जैसे बिलियर टेबल पे हम ठेल रहे होते हैं कि आपनी शॉट मारा है लेफ में गया लेफ से टकरा के वो संगजी आप इमेजन करें हमारी गाड़ी भी चली रही थी वो राइट में टान हुई खूमके पूरा हमें ठोक सकती थी लेकिन आप बिलीब नहीं करेंगे जो मैं आज भी नहीं कर पाती हूं लगता है जैसे मिरेकल हुआ था या क्या कोई अजूबा हुआ था वो पूंडरी थी ग्रिल थी उनको क्रॉस करके तिवोली के गेट की तरफ चली गई यू टर्न लेके उल्टी और फीडी खड़िया गाड़ी यू टर्न होगया उस रोट साइड सारी गाड़ियां रुख गई आगे पीछे की सब रुख गई और उसमें से ड्राइवर उतरा है सबने बोला पिया हुआ था शुकर करो बच गई हो संगत जी जब वो गाड़ी टर्न की है हमारे बोनट से आधा फूट छे साथ आठ इंच आगे होगी अगर वो छे फूट आगे होगी छे इंच आगे होगी या थोड़ा भी आगे होगी तो मारूती 800 इतनी स्पीड से आक संगत से काफी दिनों बाद किसी संसंग के थ्रू संगज आया कि जब तुम पर आता है तो गुरुजी ऐसे ही तुम्हारे करम कटवाते हैं और तब तो मंत्र जाप की इंपोर्टेंस इतनी नहीं समझ आती थी ये तो अब धीरे-धीरे संसंग भी हो रहे हैं संगत भी और गुरुजी जब अपरमपार हो गए हैं निराकार हो गए हैं तो उनकी शक्ति उनकी वाइब्रेशन हम सब में आती हैं और हम जल्दी से उनके मैस्टिस को कैच करते हैं तो संगत जी एक तरह से ये बात सही है गुरुजी जब हमें अपने पास बुलाते हैं हमारे करम काटन के लिए बुलाते हैं और हमारी आई होई बलाओं को जूर करने के लिए बुलाते हैं हमें तो ये भी नहीं पता उस मालिक से हमने क्या मामन है हम तो छोटी छोटी चीजें मांगते रहते हैं दुन्यावी चीजें मांगते रहते हैं कि हमें ये देदो गुरुजी वो देदो जो नहीं आए मत सेंक्षन करना मैं ये कापी साल तक इस चीज को विले करती ले धीरे-धीरे समझ आना शुरू हुआ जो चीज गुरुजी पहले दिन से बोलते थे मन्नों, मंगों नहीं धीरे-धीरे मैं कहते दिस गुरुजी आप से नहीं मांगूंगी तो किसे मांगे अब समझ आया है और मुझे कुछ साल पहले तक लगता था कि वो दिन कब आएगा जब गुरुजी मैं आपके चर्नों में बैठूंगी और आपको कहूंगी कि अपनी रजा में राजी रखना हुरुजी जो जो तेरा हुकम तिवे तिवे रहना मुझे लगता था नहीं, मेरी इछाए है मैं अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने फ्यूचर के लिए अपने करियर के लिए पुरुजी को याद भिलाती रहती थी कि गुरुजी, देखो ये भी करदो ना, मुझे ये अच्छा लगता है ऐसे कर दो ना, मैं extra नहीं मांगरी बट मैं ये deserve करती हूँ धीरे धीरे ये समझ भी आ गई और end में मैं ये ही बोलती थी आगे आपकी मर्जी बट अब मुझे ये समझ आ गई है कि गुरुजी जो है वो तुम्हारी मर्जी है हम भी तुम्हारी मर्जी से शरण में आए है आपकी रजा में ही है अपनी रजा में हमें राजी करना सिखा दो अपनी हां में हां अपनी ना में ना हमें सिखा दो गुरुजी और अगर संगत जी मैं गिनूं तो जैसा गुरुजी ने बोला था, कोई एक भी फैमिली में से मेरे पास आ जाता है, तो मैं सब का कल्यान कर देता हूँ गुरू जी मेरे अपने आम तोर पे हम अपने माबाप, भाई, बैन और बच्चों के लिए मांते हैं और हम इंसान हैं सबसे पहले हम बच्चे के लिए मांते हैं तो मैंने सब बहुत बार बहुत कुछ मांगा था नादाम शी चीजें और ऐसी चीजे जिस पर किसी को विश्वास टीपा हो सकते हैं और वो हुई और वो हुई, मैंने सिरफ गुरूजी तो बोला गुरूजी देखो मेरी सिस्टर की डौटर के लिए करदो वो परिषान हो गुरूजी देखो इसके लिए ये करदो ये परिषान हो गहाँ और आगे दो चाड दिन में या भेंने में फोन आजा था कि नहीड ये प्राinf को हमेशा कहती थी मैं गुरुजी को रिक्वेस्ट करूंगी अर्दास करूंगी तब तक संगत जी मुझे अर्दास वर्ड समझ नहीं आता था मुझे लगता था मैं गुरुजी को बोलूंगी उन्हें रिक्वेस्ट करूंगी अब समझ आता है अर्दास क्या होता है अर्दा मेरी नादानियों को अपनी छोटी छोटी मिरेकल से उसने फ्रूट किया कि देख मैं तुझे जानता हूं समझता हूं अब ये तेरी जर्मी है तो मुझे कितना समझती तो गुरुजी मैं आपको यही बोलूगी गुरुजी आपने अरिंगी शरन में बुलाया हैं आपने उस छोटे से स्पाक इतना बड़ा कर दीजे गुरुजी कि मुझे जहां देखो वहां तुम ही तुम देखो हर चीज में आपकी रजा दिखे हर सुख में आप साथ दिखो हर दुख में आप साथ दिखो और जब आप साथ हो पता है आपने हाथ कामा हुआ तो कोई चीज द ओन् चुशिवाई शिव जी आध साहाई GM, ओन्म नमोश्वाइ गुरु जी वह उसके महें हंजाट करकूट जिससे हमारा जीवन रोशन हो गया है, हम सब के पास है, इसके बतले जो gratitude है, जो शुक्राना है, वो ही हम कर सकते हैं, तो गुरुजी मैं बस तोनों हाथ चोड़ता है, आपको यही बोलूगी, कि शुक्राना गुरुजी, शुक्राना हम सब के जीवन में आने का, जबकि हम य भी नहीं जानते थे, कि इस अपने मालिक को कहा स्थान दे, सिहासन पर दे, गदी पर दे, दरी पर दे, या अपने दिल में दे, तो शुक्राना गुरुजी हमारे जीवन में आने का, शुक्राना गुरुजी हम सब को अपनी शरन में लेने का, शुक्राना गुरुजी हम कि नादानियों को इस अंदाज से नजर अंदाज करने का कि हम अपने को छोटा नहीं माने लेकिन हमेशां ये माने कि हमें आपके और लाइप बना है हमें खुद को और समारना है तो गुरु जी बस अपने चर्णों में स्थान दीजिए और अपनी महर सारी संगत पर ऐसे ही बनाए रखिये और हमें इस लाइक बनाए गुरु जी कि हम कहीं पर भी इस मान के साथ हों कि मेरा गुरु मेरे साथ है और आपके मान को आगे बढ़ाएं गुरु जी आपके संगत को आगे बढ़ाएं आपके शुकराने को आगे बढ़ाएं और आपका गुर्वान ऐसे ही करते रहें इतनी ब्लेसिंग दीजिए और इतना अपना हाथ हमारे सर पे रखिए शुकराना गुरुजी शुकराना और उस मिनट का शुकराना जब आपने अपने दर्पे बुलाया उस घड़ी का शुकराना आज यही हम सुन भी रहे थे पुर्बान जाओं उस वेला जब त सद्गुरु पूरा पाया उस वक्त नहीं समझाया था आज समझ आ गया है कि हम सब ने हम सब ने संगत जी उस सद्गुरु को पाया है उसको निहारा है उसके एहसास को छुआ है उसको अपने दिल में समाया है तो सद्गुरु यह मेरे दादा हम सब पर नहर करना और ऐसे ह अपना रह्मों कराम हम पर परसाहे लगना जय गुरुजी संगत जी शुक्राना गुरुजी शुक्राना संगत जी शुक्राना अंकल जी शुक्राना शुक्राना जय गुरुजी